नमस्कार किसान भाइयों, मेरे साथियों, अतुल्य कृषि में आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, क्या आप मेरी तरह भी धान, कपास, गेहूँ, गन्ना इसकी खेती करते हैं? तो उन सब चीज़ों के लिए हम आप लोगों को एक बेहतरीन सा मशीन बताने वाले हैं जिसमें कि हमारी उत्पादन जो है वो दुगनी हो जाएगी। ये चौंकाने वाली बात हो सकती है, लेकिन ये डाटा जो है वो पूरा रिसर्च से निकाला गया है और ये मशीन की नाम जो है वो लेज़र लेवलर है। ये मशीन हमारी किस तरह से वर्क करती है और इसे हम जो है आमदनी भी कर पाएंगे। दोस्तों, यदि हम बात करें इसमें हम रोज़ाना के आठ से दस हज़ार रुपये की आमदनी भी कर पाएंगे और साथ ही अपने फील्ड को लेवल करके इसमें हम अपने फसलों में उत्पादन को भी दुगना कर पाएंगे। ये फुल्ली ऑटोमेटिक लेवलर मशीन है जिसमें हमारे दो सिस्टम लगे हुए थे। सबसे पहले ट्राइपॉड में आप देख पा रहे हैं ये मेन हमारा सेंसर होता है। उसके बाद फिर वहाँ पर एक रिसीवर लगा हुआ है जिसमें कि सिग्नल हमारा पहुंच रहा है, वो ग्रीन चल रहा है, इसका मतलब हमारा लेवल में है फील्ड। और जैसे ऊपर नीचे जो लाइटें जलती है उससे भी हम जो है वह हमारी जो डेप्थ होती है वो मेज़र की जाती है। तो इस मशीन के बारे में हम पूरी अभी जानकारी लेने वाले हैं। चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम इसमें वर्किंग बात कर लेते हैं कि आखिरकार यह हमारी जो मशीन है वो किस तरह से काम करती है। सबसे पहले इसमें आपने देखा कि हमने इसमें ट्राइपॉड में जो है हमारी जो मेन मशीन लेज़र जो है उसको हमने यहाँ पर सेट किया हुआ है और उसको पावर सप्लाई के लिए ये जो हमारी बैटरी है हमने इसका इस्तेमाल किया हुआ है। हम इसका दो बैटरी रखे हुए, एक जो है वहाँ पर यूज़ ही हो रहा है, अगर इमरजेंसी में दूसरी बैटरी की आवश्यकता होती है तो दूसरी बैटरी भी हम यहाँ पर रख रख चुके हैं। एक बैटरी लगभग चार चालीस घंटे लगभग इसमें हम काम ले पाते हैं, तो काफ़ी लंबी चलती है बैटरी। तो ये जो है वो लेज़र ट्रांसमीटर है जहाँ से जो है वो लाइनें निकलती हैं, लेज़र बीम्स निकलते हैं जो कि इंडिकेट करते हैं कि किस लेवल में हमको जो है वह हमारी लेवलिंग होनी है। तो ये जो है रिसीवर तक जाता है, जो कि लेज़र रिसीवर ये आप देख पा रहे हैं। ये रिसीवर जो है वो डेप्थ मेंटेन करता है और हमको लाइट भी शो करता है। उसके बाद फिर यहाँ पर आप दूसरा देख पा रहे हैं जो है वो कंट्रोल पैनल है, कंट्रोल बॉक्स में, जिसमें कि हम हाइड्रोलिक की वजह से लेज़र रिसीवर है उसकी हाइट को सेट करते हैं। सबसे पहले हमको वही काम करना होता है, सेट करना हाइड्रोलिक से। दूसरा होता है डेप्थ को हम किस तरह से कंट्रोल कर पाते हैं। तो यही जो कंट्रोल पैनल है वहीं से ये सारी चीज़ें सेट होती हैं, ऑटोमेटिक पर भी रख पाते हैं। तो इस तरह से काफ़ी आसान तरीका होता है इसको सेट करना। तो ये काफ़ी आसान तरीके से हमारा सेट हो जाता है। फिर वर्किंग ये होता है कि एक बार जब ये सेट हो जाती है सारी चीज़ें तब भी हम इसको चलाना शुरू करते हैं। शुरू करते हैं तो उसके बाद फिर ये यहाँ से जो आप देख पा रहे हैं यहाँ लाइटें निकल रही हैं, लेज़र बीम जो निकल पा रहा है वो वो रिसीवर पर जाता है और वो लेवल को बताता है कि कितना लेवल है। अगर वहाँ पर लेवल डाउन होता है, अगर लेवल जो है वहाँ पर थोड़ा उठा हुआ है तो ऊपर की लाइट जलती है, वहाँ से फिर मिट्टी जो है वो लिफ्ट करता है, मिट्टी को उठाता है। अगर वहाँ पर गहरा है तो वो जो मिट्टी हमने लिफ्ट किया हुआ है वो वहाँ पर दूसरी जगह जा करके उसको ड्रॉप कर देता है। तो इस तरह से एक जगह से मिट्टी उठाया, फिर दूसरे जगह लेकर के गए, एक जगह से मिट्टी उठाया, दूसरे जगह से लेकर गए, इस तरह से यह पूरा काम करता है। और ये फर्स्ट टाइम में हम जो इसमें तीन स्टेप में करते हैं अधिकतर, जिससे कि हमको अच्छा जो है वो इसमें हमको लेवल देखने को मिले और हमारी मशीन पर ज़्यादा लोड ना आए। फर्स्ट में हम थोड़ा सा डेप्थ लेते हैं, फिर उसके बाद फिर डेप्थ की जो गहराई होती है, हमारी डेप्थ जो होता है गहराई होता है, उसको हम बढ़ाते हुए चले जाते हैं। फिर पहला, दूसरा, तीन, तीन स्टेप में आप देखेंगे हमारी ट्रैक्टर फ्री चलती है और जो हमारे ग्रीन लाइट होता है वो पूरी तरीके से चलता हुआ चला जाता है। तो इस तरह से ये हमारी वर्किंग करती है और काफ़ी अच्छे तरीके से एक एकड़ को लगभग हमको डेढ़ से दो घंटे ही लगते हैं यदि नॉर्मल कंडीशन में है। अगर ज़्यादा ही जो है वो डिस लेवल है तो वो हमको काफ़ी देर लग सकता है। सामान्य होने पे हमको डेढ़ से दो घंटे लगते हैं। दोस्तों, इसके बेनिफिट्स के बारे में बताने से पहले मैं एक काफ़ी बेहतरीन डाटा और काफ़ी चौंकाने वाला डाटा जो है मेरे सामने निकल कर आया है। ये रिसर्च से आया हुआ है, आप गूगल पर भी जा कर के देख पाते हैं। यदि हमारी आप जो है सामान्य जो फील्ड देखेंगे उसमें यदि हम जो है वह प्रोडक्शन लेते हैं, जैसे उसमें प्रोडक्शन की बात करें, उसमें उत्पादन की बात करें, तो हमारा धान का जो उत्पादन है उससे जो हम यदि लेबलिंग कराते हैं तो उसमें हमको 60 परसेंट, साठ से इकसठ परसेंट का ज़्यादा उसमें हमको प्रोडक्शन देखने को मिलता है। उसी तरह का हम गन्ने की बात करें तो उसमें हमको 15 परसेंट उसमें ज़्यादा प्रोडक्शन देखने को मिलता है। यदि उसी तरह हम अलग अलग जैसे हमारी क्रॉप होती है, गेहूँ हो गया, गेहूँ में हो गया तीस परसेंट, और यदि हम उसमें बात कर लेते हैं कॉटन में, जो कि आजकल धान को रिप्लेस करके कॉटन की खेती अधिक की जा रही है, उसमें छियासठ परसेंट का प्रोडक्शन जो है काफ़ी अधिक देखने को मिलता है। तो इस तरह से प्रोडक्शन में हमको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलता है और एक्चुअल में जो बेनिफिट होता है वो हमको क्या बेनिफिट देखने को मिलता है उसके बारे में बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो ये होती है कि हमारी जो क्रॉप जो मैच्योरिटी जो होती है वो एक साथ मैच्योर होता है, जिसमें कि हमको हार्वेस्टिंग के समय भी काफ़ी जो दिक्कत है वो नहीं देखने को मिलती। वाटर जो है कंजर्व होता है, इसमें पानी की कम पानी जो होता है हमको इसमें कम देखने को मिल जाता है। दूसरा होता है इसमें हमको पानी की बचत भी होती है और इक्वल डिस्ट्रीब्यूट, जो पानी जो होता है हमारे फील्ड में पूरा बराबर फैलता है, तो जिसकी वजह से हमको इसमें जो है वह बीमारियां भी हमको काफ़ी कम देखने को मिलती है। और दूसरा इसमें फर्टिलाइज़र भी हमारे कम लगते हैं, क्योंकि फर्टिलाइज़र इसमें इक्वल डिस्ट्रीब्यूट होता है, जिसकी वजह से फर्टिलाइज़र सभी पौधों पर इक्वल डिस्ट्रीब्यूट हो पाता है। दूसरा होता है इसमें फ्यूल इफिशिएंट, जैसे कि हम इसमें जुताई करें, यदि उबड़ खाबड़ होने पे जो है वो कहीं पर जो हमारा ट्रैक्टर है कहीं ज़्यादा दबता है, कम दबता है, तो उसकी वजह से काफ़ी दिक्कतें समस्याएं देखने को मिलती है। तो हमारी जो ट्रैक्टर इसमें चलती है जिसमें कि डीजल के भी हमको बचत देखने को मिलती है। इस तरह से ओवरऑल बात करें दोस्तों, ये जो है वो हमको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलता है। यदि आप भी धान की खेती, कॉटन की खेती, गन्ने की खेती, ये गेहूँ की खेती, इनकी खेती यदि आप करते हैं तो ये आप लोगों के लिए वर्थ इट रहने वाला है। और प्रैक्टिकल रिजल्ट मैंने किसान से रिव्यू लेकर के आप लोगों को बता रहा हूँ।
ला देखें ओखर बाद ना मैं अपन एक ठी ज़मीन ला खुद ओखरे जे म बनवाए हव। बनवाए के बाद मोला लगिस कि मैं अपन खुद ज़मीन ला बनाना है मोला तो मैं मशीन ला खुद रखव।
हम्म।
ऐसे टाइप के सोच के मशीन ला लाए हव अउ अपन पूरा खेती ला बना डरे अउ गाँव म बहुत सारा किसान है जेन ह मोर से मशीन ला देख के अउ खेत के जेन लेबिल है ओला देख के मोर से काम करवाए है।
जी। ये मुख्य कर हमारे जो धान की फसल लेते हैं, चने की फसल लेते हैं, गेहूं की फसल लेते हैं, उनके लिए ही काफ़ी मतलब काफ़ी बहुत ज़्यादा मतलब वरदान जैसे कि मान सकते हैं, क्योंकि पानी एक लेवल में ना होने पे काफ़ी सारी समस्याएं देखने को मिलती है। और क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिले उसके बारे में हमारे किसान भाइयों को बताएंगे।
इसमें जो फसल नुकसान है ना पानी में जो बचता है जैसे कि आपड़ डीपर है ज़मीन उसमें ज़्यादा पानी भरने से फसल नुकसान हो जाता है सड़ जाता है।
जी। जी।
तो ये लेबिल रहता है ना तो इसमें फसल नुकसान नहीं होता है उसमें सड़ता नहीं है।
जी।
आप अपने ये हिसाब से ना जितना पानी रखना चाहते हो रख सकते हो।
जी, आपका तो प्रैक्टिकल है, एक साल आपने उसमें खेती करी तो कितना मतलब प्रोडक्शन में कुछ इम्प्रूवमेंट दिखा आपको?
हाँ। उसमें ना मैं कम से कम उसमें तीस कट्टी के आसपास ना धान एक्स्ट्रा पाया हूँ।
जी, मतलब इसमें लगभग पचास से साठ परसेंट तक ग्रोथ जो है एक्स्ट्रा मिलते जाता है।
हाँ।
जी, ठीक है। और कुछ कहना चाहेंगे हमारे किसान भाइयों को इस तरह की टेक्नोलॉजी को लेकर के जो हमारी खेती बाड़ी में नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है उसके बारे में, क्योंकि आप जो है नॉर्मल यहाँ पर से फिर नया तकनीक आपने अपने गांव में लेकर के आए तो कुछ बोलना चाहेंगे?
जो किसान भाई है ना वो ट्रैक्टर रखे हैं पैंतालीस से उस पार का पचास, पचपन, साठ जो भी है वो ये मशीन ले सकता है और अपना खेत जो है वो बना सकता है।
जी। आखिर में बात दोस्तों ये आ जाती है कि आखिरकार ये मशीन हमको कितनी लागत में मिल जाती है और यदि इस मशीन को ख़रीद करके हम इसमें बिजनेस अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं तो हमारे लिए किस तरह से होने वाला है उसके बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ। इसमें यदि हम चाहें तो दोस्तों पर डे हम इसमें हज़ार के बीच आमदनी कर पाते हैं। तो हमारे यहाँ एरिया में जैसे कि बात करें तो दो लाख साठ हज़ार ये हमको छूट में मिला हुआ है और यदि हम इसको बिना किसी सब्सिडी के लेते हैं तो हमको साढ़े तीन लाख रुपए लगभग ये मशीन पड़ जाती है। आपके अलग-अलग एरिया में अलग-अलग रेट देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद फिर इसमें हम बात करें कि जैसे कि प्रति एकड़ में हमारे इसमें कितनी लागत आ जाती है, किस तरह के ट्रैक्टर की नीड होती है, तो यदि हम इसमें बात करें 45 एचपी से प्लस के ट्रैक्टर के जो है वो ये काफ़ी अच्छा कैपेबल माना जाता है। दोस्तों इसमें हम फ्यूल कंजप्शन की बात करें तो यदि हमारे जो इस फील्ड को नॉर्मली हमारा फील्ड है इसको हम यदि लेवलिंग में करते हैं तो इसमें दो घंटे का समय लगता है। एक घंटे के अंदर हम इसमें बात करें फ्यूल का कंजप्शन जो होता है हमारा छः से सात लीटर होता है, तो लगभग इसमें हमारे चौदह लीटर जो है वह इसमें हमको फ्यूल देखने, फ्यूल कंजप्शन देखने को मिल जाएगा। ये एक आइडियल कंडीशन हो गया, ये आइडियल कंडीशन नहीं मतलब रफ कंडीशन हो गया। अगर अच्छे से हम चलाते हैं तो हमको आराम से इसमें बारह सौ से पंद्रह सौ के पेट्रोल के अंदर बीच में आसानी से जो है हमको लेवलिंग करने देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद फिर इसको हम आगे जैसे कि बात करें और कोई खर्च होंगे, जैसे हम अपना खुद का खर्च जो ड्राइवर का खर्च होता है वो मान लें, तो इसमें हम दिन में जो है वह लगभग इस हमारी जो मशीन जो होती है, अभी मैंने किसान से रिव्यू लिया, आप भी सुनेंगे, दस से बारह घंटे लगभग उसको चला करके दिखाते हैं। यदि हम दस घंटे भी चलाते हैं दोस्तों तो इसमें हमारी जो है पर डे का इनकम जो होने वाला है, यदि हम इसमें जैसे कि फ्यूल कंजप्शन की बात करें वो सारी चीज़ें काट करके छः हज़ार रुपये दस घंटे चलने पे हमको पर डे का मिलने वाला है। यदि हम इसको महीने की बात करें तो महीने में हमारा एक लाख अस्सी हज़ार रुपये। तो यदि हम फर्स्ट सीज़न में ही बात करें तो हमारी मशीन की लागत जो है पूरा रिटर्न मिल जाने वाला है। और इससे कि दोस्तों हम जैसे अपने खेती बाड़ी जैसे हमारी होती है, हमारे एरिया में धान की खेती काफ़ी अधिक की जाती है, कपास की खेती की जाती है, गेहूँ लगाया जाता है, तो गन्ने भी लगाए जाते हैं, तो उनके लिए काफ़ी वरदान माना जा सकता है। क्योंकि इसमें जो हमको प्रोडक्शन, जैसे कि हमने डाटा आप लोगों को बताया, वो काफ़ी चौंकाने वाला डाटा है जो कि प्रोडक्शन को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया और साथ ही मशीन आप लोगों को कैसा लगा के बारे में आपके क्या राय है नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। जल्दी मिलते हैं दोस्तों इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।